Like, subscribe and press the bell icon.
तो दोस्तों, सबसे पहले नंबर पर जो जंगल आता है उसका नाम है टाइगा forest. ये जंगल एक करोड़ बीस लाख से भी ज़्यादा वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। टाइगा एशिया में रूस, कनाडा, यूरोप के कुछ देशों में लेकर नॉर्थ अमेरिका तक फैला हुआ है। ये जंगल अंटार्कटिका महासागर में भी मौजूद है। अगर इस जंगल का कुल क्षेत्रफल देखा जाए तो यह भारत और चीन के पूरे एरिया से भी ज़्यादा है। ये कोल्ड forest है, इस कारण यहाँ हर वक्त काफ़ी ठंड रहता है। टाइगा के कई हिस्सों में लगातार बर्फ़ गिरती रहती है। यहाँ का तापमान आसानी से इंसानों की जान ले सकता है, इसीलिए यहाँ कुछ ही जानवर सर्वाइव कर पाते हैं। तो दोस्तों, दूसरे नंबर पर जो जंगल आता है उसका नाम है अमेज़न रेन forest, जो कि सबसे बड़ा वर्षावन है। सत्रह लाख वर्ग किलोमीटर में फैला अमेज़न जंगल पूरी दुनिया में जंगल का राजा माना जाता है। ये एक साथ Peru, Brazil, Colombia, Bolivia, Ecuador, Suriname, Guyana और वेनेजुएला जैसे देशों में फैला हुआ है। इस जंगल में कई झरने मौजूद हैं। अमेज़न जंगल करोड़ों पक्षियों और जानवरों का घर है। ये दुनिया का सबसे बड़ा रेन forest है। इस कारण यहाँ लगातार बारिश होती रहती है। अमेज़न का जंगल जहाँ जानवरों के लिए स्वर्ग है, तो वही इंसानों के लिए किसी बुरे सपने से कम नहीं है। यहाँ पर कई ऐसे जानवर पाए जाते हैं जो इंसानों को कच्चा चबा जाने के दम रखते हैं। अमेज़न के जंगल में अमेज़न नदी भी मौजूद है। ऐसे माइथ में फैलाया गया है कि अमेज़न जंगल में एनाकोंडा रहता है। अमेज़न जंगल ऐसे भयानक माइथ का घर है। तो दोस्तों, ये है तीसरे नंबर पर आने वाले जंगल जिसका नाम है कोंगो रेन forest. ये बीस लाख तेईस हज़ार चार सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर एरिया में फैला कोंगो जंगल आकार में अलास्का और दक्षिण अफ्रीका से भी ज़्यादा बड़ा है। कोंगो में दस हज़ार से भी अधिक प्रकार के प्रजातियों के पेड़ पाए जाते हैं, जो कि दुनिया के किसी भी जंगल से ज़्यादा है। कोंगो रेन forest में लगातार बारिश होते हैं, इस कारण कोंगो जंगल से होकर बहने वाली नदी में 500 से भी ज़्यादा प्रकार के मछलियाँ पाई जाती हैं। कोंगो जंगल आकार में जितना विशाल है उतना ही डरावना भी है। यहाँ मौजूद पिराना मछलियाँ किसी भी इंसान को मिनटों में ख़त्म कर सकती है। कोंगो में ऐसे जानवरों की भरमार है। कोंगो जंगल में हज़ार से भी ज़्यादा प्रकार के पक्षी और 500 से भी ज़्यादा प्रकार के स्तनधारी जानवर पाए जाते हैं। चौथे स्थान पर आने वाला जंगल का नाम है वल्डिवियन टेम्परेट रेन forest, जो कि साउथ अमेरिका में है। दो लाख अड़तालीस हज़ार वर्ग किलोमीटर के एरिया में फैला ये जंगल का आकार यूनाइटेड किंगडम से भी ज़्यादा है। ये दक्षिण अमेरिका के कुछ देशों में फैला हुआ जंगल है। मुख्य रूप से ये चिली और अर्जेंटीना का हिस्सा है। ये एक रेन forest है जिसके कारण यहाँ लगातार बारिश होती रहती है। इस जंगल में 122 से भी अधिक प्रकार के पौधे पाए जाते हैं। लगातार बारिश के कारण यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा घने पेड़ होते हैं, इतने घने कि सूरज की रोशनी भी ज़मीन तक नहीं पहुँच पाती। यहाँ कई ऐसे जानवर भी पाए जाते हैं जिनकी प्रजाति विलुप्त होने वाली है।
तो दोस्तों, पाँच नंबर पर आने वाली सबसे बड़ी jungle का नाम है Tongass national forest. North America के भूगोल में सबसे बड़ा jungle टोंगस है। ये jungle 68,000 किलोमीटर से भी ज़्यादा एरिया में फैला हुआ है, यानी कि इसका पूरा एरिया श्रीलंका के पूरे एरिया से भी ज़्यादा है। यहाँ नॉर्थ अमेरिका में अलास्का तक के क्षेत्र में फैला हुआ है। आपको जानकर हैरानी होगी कि अलास्का में सोने की कई खानें मौजूद है। पर्यटन के मामले में ये jungle दुनिया का सबसे ज़्यादा देखा जाने वाला जंगलों में से एक है। हर साल इसे देखने एक करोड़ से भी ज़्यादा लोग आते हैं। ये jungle जानवरों और पक्षियों के साथ आदिवासी इंसानों का भी घर है। यहाँ पर पचहत्तर हज़ार से भी ज़्यादा लोग बत्तीस अलग अलग आदिवासी समुदाय में रहते हैं। और छः नंबर पर आने वाली jungle का नाम है सुंदरबन। सुंदरबन की लंबाई कुल दस हज़ार वर्ग किलोमीटर से भी ज़्यादा है। ये पूरे बांग्लादेश को ढक देता है और साथ ही साथ ये भारत के कुछ हिस्सों में भी फैला हुआ है। आपको ये जानकर हैरानी होगी कि यूनेस्को ने इसे वर्ल्ड हेरिटेज साइट घोषित किया है। ये दुनिया का सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व है और सफ़ेद रंग के बाघ केवल सुंदरबन में ही पाया जाता है। गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा होने के कारण सुंदरबन काफ़ी ज़्यादा डरावना और खूबसूरत नज़र आता है। ये काफ़ी ज़्यादा खौफनाक है, जिसके कारण यहाँ आने वाले टूरिस्ट को अपनी तरफ आकर्षित करता है। इंडिया का ये नेशनल पार्क दुनिया के सबसे महत्वपूर्ण जगह में से एक है। सात नंबर पर आने वाली jungle का नाम है ट्रॉपिकल रेन forest, जो कि एशिया में है। दक्षिण चीन में फैला ट्रॉपिकल jungle चाइना और दुनिया के लिए सबसे महत्वपूर्ण जंगलों में से एक है। ट्रॉपिकल jungle की लंबाई कुल 2402 वर्ग किलोमीटर है और ये चाइना के एक बड़े हिस्से में फैला हुआ है। ट्रॉपिकल jungle में 3500 से भी ज़्यादा प्रकार के पेड़ पौधे और जानवर पाए जाते हैं, जिसके कारण ये jungle विज्ञान के दृष्टिकोण से ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। आपको ये जानकर हैरानी होगी कि दक्षिण एशिया के जैव संतुलन में ट्रॉपिकल रेन forest का 50 परसेंट से भी ज़्यादा योगदान है। आठ नंबर पोजीशन पे आने वाला jungle का नाम है Daintree rain forest. Daintree forest Australia दुनिया के सबसे खतरनाक पौधों का घर है। ये jungle 1200 से भी ज़्यादा वर्ग किलोमीटर के दायरे में फैला है। ये jungle काफ़ी खूबसूरत है। इस jungle दस हज़ार से ज़्यादा प्रजातियों के जानवर का घर है। ऑस्ट्रेलिया का एक बड़ा हिस्सा घेरे से इस jungle में तितलियाँ, चमगादड़ और हज़ारों कीड़े रहते हैं। इसकी पॉपुलैरिटी को देखते हुए ऑस्ट्रेलिया सरकार इस jungle में घूमने के लिए टिकट चार्ज करती है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि ये दुनिया का सबसे पुराना jungle है? इसकी उम्र एक सौ पैंसठ मिलियन सालों से भी ज़्यादा है। ये कई सदियों से अपना वजूद में है और डर और रोमांच का एक अनोखा मिश्रण है। नौ नंबर पोजीशन पे आने वाला jungle का नाम है किनाबलू नेशनल पार्क, जो कि एशिया में है। मलेशिया में बना किनाबलू नेशनल पार्क यूनेस्को द्वारा हेरिटेज साइट घोषित कर दिया गया है। ये jungle सात सौ चौवन वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। पहाड़ों से घिरा ये jungle डिज्नी के किसी फिल्म सेट से जैसा नज़र आता है। ये पार्क हमेशा पर्यटकों से भरा रहता है, जिस कारण यहाँ मौजूद जानवरों की प्रजातियाँ धीरे धीरे कम हो रही है। लेकिन वह जानवर जो खूंखार और आदमखोर है, अब तक सही सलामत है। दिन के दौरान ये jungle जितना खूबसूरत लगता है, रात में उतना ही डरावना नजर आता है।
दस नंबर पर आने वाले jungle का नाम है मिंडो नाम्बिलो क्लाउड forest. दक्षिण अमेरिका में फैले इस jungle को दुनिया का सबसे ठंडा jungle कहा जाए तो गलत नहीं होगा। ये jungle एक सौ बयानबे वर्ग किलोमीटर में फैला है। ये jungle अमेज़न के jungle से कुछ ही दूरी पर है, लेकिन इसका मौसम अलग होने के कारण ये उनका हिस्सा नहीं है। इस jungle में 1600 से ज़्यादा पक्षी, मेंढक और दूसरे जाति के जानवर रहते हैं। यहाँ साल भर लगातार बारिश होती रहती है, जिसके कारण ये jungle जड़ियों कीड़ों से भरा रहता है।